हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब मस्त होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे microbiology का एक नया टॉपिक, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया। भाई जीवाणु का जो प्रजनन है, रिप्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। microbiology में जब तक इस पार्ट को हम नहीं पढ़ते हैं तब तक आनंद नहीं आता है। तो bsc 1st year की क्लास हो रही है, जैसे कि आपको थंबनेल वगैरह पे दिख रहा होगा। तो आज हम पढ़ने वाले हैं bsc 1st year microbiology. ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे आपको बता देता हूँ ताकि आपको ये तो पता चले कि हम आखिर पढ़ने वाले क्या हैं। ठीक है, bsc 1st year, ठीक है, microbiology, microbiology जो कि हमारा वनस्पति विज्ञान में आता है। किसमें? वनस्पति विज्ञान मतलब बॉटनी। ठीक है, तो microbiology से क्वेश्चन खूब पूछे जाते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, मतलब जीवाणु में जनन, जीवाणु में जनन। खूब सारे क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, एक एक डिस्कस करेंगे। ठीक है, रिप्रोडक्शन में भी जैसे कि एसेक्सुअल और सेक्सुअल होते हैं, अलैंगिक और लैंगिक, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको बताएंगे। उससे पहले थोड़ा सा हम ओवरव्यू दे देते हैं एक बार बैक्टीरिया का, कि आपको बैक्टीरिया पता है या नहीं। कुछ लोग ऐसे होंगे जो पहली बार क्लास कर रहे होंगे बैक्टीरिया की, तो उनको नहीं पता होगा ना, तो इसी में जान लेंगे। बैक्टीरिया एक माइक्रोस्कोपिक मतलब सब माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल होता है, बहुत ही छोटा जीव होता है, ऑर्गेनिज्म। ये नेकेड आई मतलब नग्न आंखों से नहीं दिखता है। इसके लिए हमको, अ, हाई पावर वाला माइक्रोस्कोप चाहिए होता है जिससे हम देखते हैं। इसके बनावट में देखते हैं, स्ट्रक्चर देखते हैं, मॉर्फोलॉजी। तो अंदर इसका जो है ये जेनेटिक मटेरियल होता है। मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ। ये, ये जो है ना, ये इसका जेनेटिक मटेरियल है। क्या है? जेनेटिक मटेरियल बीच में भरा हुआ है। ये, ये जेनेटिक मटेरियल होता है। न्यूक्लियोइड जिसको बोलते हैं, सर्कुलर डीएनए। न्यूक्लियोइड क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि इसके अंदर न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, जो केंद्रक होता है ना वो अनुपस्थित होता है। आप हमारे चैनल पे देखोगे प्लेलिस्ट में माइक्रोबियल वर्ल्ड वाले में आपको ये सब स्ट्रक्चर, अ, देखने को मिल जाएगा वहाँ लेक्चर, ठीक है, डिटेल में बताया हूँ। इसके अलावा इसमें क्या मिलता है, इस तरह से सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होते हैं, साइटोप्लाज्म में इसके पड़ा होता है जिसको प्लाज्मिड बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्लाज्मिड का एक सेपरेट लेक्चर आपको मिल जाएगा, आप यूट्यूब पे सर्च करा करिए।
जैसे bsc 1st year का कोई भी आपको लेक्चर पढ़ना है, जैसे राइबोसोम्स पढ़ना है, तो आप सर्च करिए ribosome bscworld Amar Singh, आपको मेरा लेक्चर मिल जाएगा। प्लाज्मिड पढ़ना है तो टाइप करिए, यूट्यूब पे टाइप करिए plasmid bsc 1st year bscworld, हमारे चैनल का नाम साथ में लिखोगे टॉपिक के तो आपको मेरा लेक्चर तुरंत मिल जाएगा। ठीक, ये पिलाई होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो रिप्रोडक्शन हम पढ़ने वाले हैं उसमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में ये पिलाई हेल्प करते हैं। ठीक है, इसके अलावा इसमें राइबोसोम पाए जाते हैं, लेकिन ये राइबोसोम सेवनटीन एस टाइप के होते हैं। और बाकी इसका ये साइटोप्लाज्म है, क्या है, साइटोप्लाज्म है। इसमें कवरिंग बहुत तगड़ी पाई जाती है। ठीक, कवरिंग पे खूब क्वेश्चन भी पूछा जाता है। सबसे अंदर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी जो ग्रीन कलर की है। उसके बाद में होता है सेलवाल, ये क्या है, ये सेलवाल है। फिर सबसे ऊपर होता है कैप्सूल वाल। कैप्सूल सब बैक्टीरिया में नहीं होता है, कुछ कैप्सुलेटेड बैक्टीरिया होते हैं, कुछ में नहीं होता है। और ये बड़ा सा एक फ्लैजिलम। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर होता है एक जीवाणु का। ठीक, जीवाणु का, एक बैक्टीरिया का बेसिक स्ट्रक्चर। ग्राम स्टेनिंग वगैरह है, ठीक है, microbiology के पार्ट है, जैसे कि ग्राम स्टेनिंग, ग्राम स्टेनिंग का लेक्चर पड़ा हुआ है, आप लोग देख लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके जो सेलवाल होती है, सेलवाल जो कि पेप्टाइडोग्लाइकन के बनी होती है, किससे, पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होती है। ये सारी चीजें मैंने बता रखी है। माइक्रोबियल वर्ल्ड वाली आप प्लेलिस्ट में जाओगे, चैनल में सारे लेक्चर मिल जाएंगे, तो उन सबको आप देख लेना। थोड़ा सा और भी और देख लेते हैं इसका यहाँ पे, ठीक है। फिर हम सीधा रिप्रोडक्शन वाली टॉपिक पे आते हैं। ठीक, यहाँ देखो लिखा है basics of bacteria, the smallest and most common micro organism are prokaryotes. Unicellular होता है ऑर्गेनिज्म that lacks a nucleus, इसीलिए इसको प्रोकैरियोट कहते हैं। जल्दी जल्दी हम आपको बेसिक चीजें बता देते हैं, ठीक। जिनको आता है तो वीडियो स्किप करें, आगे बढ़ जाएं, सीधा अपना रिप्रोडक्शन देख लें, बाकी लोग कंटिन्यू करें। The two domains of prokaryotes are archaea और you bacteria, मतलब बैक्टीरिया के दो क्लास बनाए गए हैं, इसमें बांटा गया है। आर्किया में ओल्डेस्ट बैक्टीरिया, सबसे पुराने वाले रखे गए हैं आर्की बैक्टीरिया। You bacteria में मोर कॉमन बैक्टीरिया आते हैं, ठीक है। Three characteristic of you bacteria, जो you bacteria है इनके मेन कैरेक्टर क्या है, cell wall protects the and determines shape, मतलब जो इसकी कोशिका भित्ति होती है ना, कोशिका भित्ति सेल वॉल, उसके क्या काम है, ये सेल वॉल जो है प्रोटेक्शन का काम करती है, बैक्टीरिया को बचाती है, और डिटरमाइन शेप मतलब इसका जो आकार होता है उसके निर्धारण में भाग लेता है। सेल वॉल की वजह से इसका आकार प्रॉपर शेप बन पाता है। सेकंड है इसमें सेल मेम्ब्रेन सराउंड साइटोप्लाज्म, और एक बाउंड्री क्रिएट करता है साइटोप्लाज्म की, ठीक।
Google a part picture of a E coli, ठीक। ई कोलाई जो है live in your gut and does not hurt you, समझ रहे हो। जो ई कोलाई बैक्टीरिया होता है एस्केरिचिया कोलाई, उसके बारे में हम थोड़ा सा बात करते हैं। तो हमारे गट में पाया जाता है, गट मतलब एलिमेंट्री कैनाल जो होती है हमारी, एलिमेंट्री कैनाल, ठीक है, जिसको हम हिंदी में आहार नाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आहार नाल, उसमें पाए जाते हैं और किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते हैं। Contaminate, contaminated food can make you sick, मतलब जो संक्रमित भोजन होता है उसमें भी हो सकते हैं। You bacteria can be found living in fresh and salt water, ताज़ा वाटर में मिल सकते हैं। ताज़ा वाटर मतलब नदियों का जो हमेशा बहती रहती हैं, साल्टी एरिया जो होगा वाटर का उसमें ऑन लैंड पे भी मिल सकते हैं। In the human body bacteria that is found in your gut helps to break down a food, ठीक है। अगला है archaebacteria can be found living in extreme environments, मतलब विपरीत परिस्थितियां जो होती हैं, ठीक है, विपरीत परिस्थितियों में, विपरीत परिस्थितियों, परिस्थितियों में भी ये मिल-, देखने को मिलते हैं। इसीलिए इनको आर्की बैक्टीरिया जो है ना, इसमें जैसे कि मेथेनोजन वगैरह हो गए, ये रूमिनेंट पशु जो होते हैं जानवर, उनकी आमाशय में, प्राइमरी स्टमक में पाए जाते हैं, प्राथमिक आमाशय में, दलदली क्षेत्रों में मिथेनोजेंस पाए जाते हैं, ठीक है। ल-, बहुत ज़्यादा अत्यधिक साल्टी एरिया में मिलेंगे, हॉट स्प्रिंग में देखने को मिलेंगे, जो गर्म झरने होते हैं। तो जितने विपरीत स्थान है जहाँ पे जीवन संभव नहीं है, वहाँ पे भी आर्की बैक्टीरिया आपको देखने को मिलते हैं। Live, live in oxygen free environment, मतलब ऑक्सीजन नहीं है फिर भी, such as thick mud and animal digestive tract, मतलब वही रूमिनेंट पशुओं का जो फर्स्ट आमाशय होता है ना, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में उनके पाए जाते हैं। Live in, live in salty environment, ठीक है, लाइव इन हॉट स्प्रिंग्स, जो गर्म झरने होते हैं, डीप सी लेवल्स, ठीक, समुद्र में बहुत गहराई तक मिल सकते हैं। तो आर्की बैक्टीरिया सबसे पुराने जीव माने जाते हैं पृथ्वी पर, सबसे पुराने ओल्डेस्ट ऑर्गेनिज्म है और हर जगह पाए जाते हैं। How prokaryotes are classified, first है थ्री बेसिक शेप होते हैं, जैसे कि बेसिलाई है, स्पाइरिला है और कोकाई है। इसके अलावा भी एक होता है इसमें बेसिलस हो गया, कोकस हो गया और स्पाइरुला हो गया, और इसके अलावा एक और होता है बेसिलस, कोकस, स्पाइरिला और कौन होता है, विब्रियो होता है। क्या होता है? विब्रियो, थोड़ा याद नहीं आ रहा था इस टाइम। जो कामा शेप होते हैं। देखो बेसिलाई, बेसिलाई कैसे होते हैं, थोड़ा सा आपको एक सेकंड, मात्र एक सेकंड लेके भी बता देता हूँ। ये शेप बताया गया है बैक्टीरिया का। बेसिलाई होते हैं रोड शेप। कैसे? रोड शेप। अब रोड तो आप जानते ही हो, खड़े होंगे इस तरह के, ठीक है। ऐसे इसमें बीजाणु भी बनते हैं। क्या बनते हैं? स्पोर। स्पोर का फॉर्मेशन भी होता है। स्पाइरिलम जो होते हैं वो इस तरीके के होते हैं, यहाँ पे फ्लैजिला निकले होते हैं इस तरीके के, कुछ इस तरीके के जीवाणु होते हैं, ठीक, ऐसे बैक्टीरिया होते हैं। कोका ही भैया गोल गोल होते हैं ऐसे, और विब्रियो इस तरीके के कामा शेप के होते हैं। कैसे होते हैं? कामा शेप के। तो ये कुछ शेप होता है। The chemical nature of their cell wall, the way they move, और फोर्थ है the way they obtain energy. अब इसके आगे ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हम आपको पहले ही बता चुके हैं हमारा आज का जो पार्ट है वो क्या है, मेन पार्ट है हमारा, क्या है भाई, रिप्रोडक्शन, ठीक। तो रिप्रोडक्शन पे हम फोकस करेंगे आज पूरा। तो रिप्रोडक्शन बहुत ही आसान है, थोड़ा सा और एक दो चीज़ें आपको बताता हूँ। Anton van Leeuwenhoek discovered cell by accident in late 1600 में, ठीक है। तो बैक्टीरिया को सबसे पहले ल्यूवेनहॉक ने ही देखा था, ठीक। ये सारी चीज़ें तो हम आपको बता दिए हैं फ्लैजेल वगैरह के बारे में। प्रोकैरियोट होता है मतलब genetic material found floating in cytoplasm, कोई न्यूक्लियस नहीं होगा, ऐसे फ्लोट कर रहा होगा, सेल वॉल होगी, सेल मेम्ब्रेन होगी। राइबोसोम्स होते हैं, सत्तर एस होते हैं, सेल वॉल पेप्टाइडोग्लाइकिन की होती है, उसमें भी कई सारी चीज़ें होती हैं, सेल मेम्ब्रेन होगी, फ्लैजेला होगा, whip like structure used for movement मतलब गतिशीलता प्रदान करने के लिए एक फ्लैजेला होता है। ये देखो यहाँ पे स्पाइरिलम दिखाई हुई है, ये बेसिलाई है और ये कोकाई है, कामा शेप वाले, इस तरह से विब्रियो भी इसमें आपको देखने को मिलते हैं शेप में, ठीक। ये सारी चीज़ें मैं टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा। मेरा टेलीग्राम का नाम है, टेलीग्राम चैनल का नाम है bscworld Amar Singh, आप सर्च करिए वहीं पे आपको ये नोट्स सारे दे दिए जाएंगे, इसके अलावा भी दे दिए जाएंगे। फूड एंड एनर्जी वाली बात है, ऑटोट्रोपस हो सकते हैं, हेटेरोट्रोपस। बैक्टीरिया जो होता है ना, बैक्टीरिया का मेटाबॉलिज्म बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, मेटाबॉलिज्म बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है, कॉम्प्लेक्स है इतना माइक्रोस्कोपिक बहुत छोटा। न्यूट्रिशन जो होता है, जितने प्रकार के और न्यूट्रिशन अभी तक अवेलेबल है सब बैक्टीरिया में पाए जाते हैं, इतना कॉम्प्लेक्स। रिप्रोडक्शन जनन has to have the right condition, temperature and food source, reproduce quickly every 20 minutes. मतलब बैक्टीरिया को अगर बराबर फूड सप्लाई हो रही है और उसकी जो है फेवरेबल कंडीशन है, टेम्परेचर वगैरह सही है, उसके लिए फेवर कर रहा है, तो वो हर 20 मिनट में डिवाइड करता है। क्या करता है? हर 20 मिनट में डिवाइड करता है। अब इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, तो इसको हम बाद में देखते हैं। पहले जो हमारी मेन स्लाइड थी स्टार्टिंग में जो दिखाए थे इसको देखो, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, यही है हमारा आज का टॉपिक, मतलब जीवाणु में जनन, जीवाणु में जनन, जीवाणुओं में जनन। पहला है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, मतलब अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन। और दूसरा है पैरासेक्सुअल मेथड, या फिर इसको कह सकते हो लैंगिक जनन, परालैंगिक, क्या बोलते हैं, परालैंगिक जनन। अब इतना तो आप लोग जान ही गए हो भाई, बीएससी कर रहे हो कि एसेक्सुअल मेथड जो होता है इसमें एक ही bacteria, only one bacteria participate करेगा, ठीक। और इसमें दो, दो बैक्टीरिया की जरूरत होगी क्योंकि ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन टाइप में है। तो एसेक्सुअल जो होता है अलैंगिक, इसमें चार प्रकार का होता है, चार टाइप का। पहला है binary fission, सेकंड है conidia formation, थर्ड है budding, इसमें बड का फॉर्मेशन होगा, और लास्ट में ये फोर्थ है हमारा cyst के द्वारा। cyst मतलब पुटी भवन, जिसको बोलते पुट बनता है, इसमें क्या बनता है, पुट। budding को बोलते हैं मुकुलन, क्या बोलते हैं, मुकुलन। और कोनिडिया निर्माण द्वारा, कोनिडिया निर्माण के द्वारा होगा। binary fission को हिंदी में भी binary fission ही बोलते हैं, बाइनरी, binary fission, ठीक। इसके अलावा endospore बनता है, क्या बनता है, endospore, मतलब अंतः बीजाणु, अंतः बीजाणु फॉर्मेशन द्वारा। ये हो गई अलैंगिक की मेथड। इधर ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, कंजुगेशन, ये तीनों भैया very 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 पांच बार वेरी, फिर इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन। तो यहाँ से हंड्रेड परसेंट आपको bsc 1st year में मिलेगा, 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 मिलेगा भाई, बोल दिया ना मिलेगा, पक्का मिलेगा। ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन, कंजुगेशन, ये तीनों आपको रट लेना है और इसको मैं जितना बताऊंगा उतना ही रटना है। इसमें है तो बहुत कुछ भाई, जो पार्ट मैं बताऊंगा वो सिर्फ आप याद कर लोगे, वहीं से आपको क्वेश्चन मिलेगा। तो आज का जो टॉपिक है उसमें हम ये पांचों मेथड डिस्कस करेंगे, only binary fission, conidia formation, budding क्या होता है, cyst फॉर्मेशन और endospore.
कहने का मतलब ये है कि आज हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है बैक्टीरिया में, सिर्फ उसके बारे में पढ़ेंगे। अगली क्लास में आपको सेक्सुअल मेथड जो ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन और कंजुगेशन के बारे में बताएंगे, क्योंकि बड़े-बड़े टॉपिक है तो एक में ख़त्म करना उचित भी नहीं है, थोड़ा अच्छे से समझेंगे ताकि चीज़ें देर तक याद रहें। तो सबसे पहले हम binary fission की बात करते हैं। Binary fission in a bacterial cell. देखो ये एक बैक्टीरिया था और लास्ट में आपको यहाँ पे दो बैक्टीरिया दिख रहे होंगे, ठीक। तो सिंगल बैक्टीरिया इन्वॉल्व होता है। पहली बात binary fission में single bacterial cell, bacterial cell produce two daughter cells, two daughter cells. तो यही होता है binary fission. Binary fission is a type of asexual reproduction where a parent cell divides. Parent cell कहने का मतलब देखो, अब ये जो एक सेल है फर्स्ट वाली, ये डिवाइड कर रही है और इससे टोटली एक और दो, दो सेल बन रही है ना, तो भाई इससे फॉर्म हो रही है ना, तो इसको हम पेरेंट सेल बोल देते हैं। और ये इसके बच्चे वाली सेल हो जाएंगे ना, बच्चे हो जाएंगे, इसके डॉटर हो जाएगी। तो binary fission is a type of asexual reproduction where a parent cell divides resulting in two identical cell. कहने का मतलब समझ रहे हो, आइडेंटिकल मतलब जेनेटिकली और स्ट्रक्चरली, मॉर्फोलॉजिकली, मॉर्फोलॉजिकली, जेनेटिकली दोनों रूप से आइडेंटिकल होंगी। कैसी होंगी? आइडेंटिकल, आइडेंटी, आइडेंटिकल होंगी, ठीक। मतलब हूबहू, हूबहू समान होंगी। कहने का मतलब इसमें कोई वेरिएशन नहीं देखने को मिलेगा, क्योंकि आपको पता ही है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन उसके लिए जो संतान बनती है उसको हम क्लोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्लोन वर्ड यूज किया जाता है, क्योंकि वो हूबहू किसके समान होती है? पेरेंट सेल के समान होगी। तो ये जो दोनों बैक्टीरिया होंगे ना, एक और दो, ये दोनों बिल्कुल सेम होंगे पेरेंट सेल की तरह। तो ये सारी इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जितने मैं करा रहा हूँ। Each has, each cell has the potential to grow to the size of the original cell. मतलब ये जो दो डॉटर सेल्स बनी हैं, ये दो डॉटर सेल्स बनी है ना, इन दोनों में इतनी क्षमता होती है, इतना पोटेंशियल होता है कि ये जो नई प-, जो पहली पुरानी कोशिका थी पेरेंट सेल, उसके जैसे ये ग्रोथ करके बन जाए, ठीक। तो यही होता है। अब होता क्या, किस स्टेप में है उसको थोड़ा सा समझते हैं। देखो यहाँ पे binary fission in a eukaryotic cell में दिखाया गया है, ठीक है। एक जियार्डिया लैम्ब्लिया, ये क्या होता है?
जियार्डिया से भैया जियार्डिया इंटेस्टाइनेलिस होता है एक, इसे इंटेस्टाइन में डिजीज कॉज किया जाता है। क्या डिजीज? देखो ये ट्रोफोजॉइट है ना, ये cyst है, cyst. अब ये डिवाइड कर रहा है, देखो धीरे धीरे किस कितनी स्टेजें दिखाई गई हैं, यहाँ पे दो बन गए हैं धीरे धीरे, फिर इस तरह से दो बन जाते हैं, ठीक, रिप्रोडक्शन होता है। तो इसके बारे में हमको ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ये प्रोटोजोआ है, हमको बैक्टीरिया की बात कर रहे हैं, ठीक। तो binary fission का ये डायग्राम देखिए आप, इसमें आप अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक, चीज़ों को। ये देखो binary fission, सबसे पहले क्या हुआ, ये एक बैक्टीरियल सेल थी, ठीक, बैक्टीरियल सेल थी, ये है इसका साइटो, साइटोप्लाज्म और इसके अंदर इसका न्यूक्लियोइड पड़ा हुआ है, मतलब जेनेटिक मटेरियल, जेनेटिक मटेरियल, ये जेनेटिक मटेरियल है। सेल रिप्लिकेट्स इट्स डीएनए। सबसे पहले क्या हुआ, देखो आपको दो भाग दिख रहे होंगे डीएनए का। तो जब बैक्टीरिया डिवाइड करेगी तो अब देखो इसको एक सेल से, एक सेल से दो सेल बनानी है, ठीक, दो सेल बनानी है, एक कोशिका से दो कोशिका बनानी है, तो डीएनए भी तो डबल करना पड़ेगा भाई। दोनों जो दो सेल बनेंगी उन दोनों में न्यू, इसका न्यूक्लियाइड होना चाहिए, समझ रहे हो। तो रिप्रोडक्शन का तो मतलब यही है। तो ये सबसे पहले रिप्लिकेशन होता है इसमें, इसका जो डीएनए होगा उसकी मात्रा डबल की जाएगी। सेल रिप्लिकेट्स इट्स डीएनए, ये सेल वॉल है, साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन है, ये रिप्लिकेटेड डीएनए दिखाया गया है। ये इसका पुराना डीएनए था, ये रिप्लिकेशन हुआ है। फिर सेकंड स्टेप क्या होता है, ये स्टेप पूरे लिखोगे आप, याद भी करोगे। The cytoplasmic membrane elongates separating DNA molecules. मतलब देखो ये बैक्टीरिया का एक सिंगल बैक्टीरिया का ओरिजिनल साइज था, जब इसने बहुत सारा डबल कर लिया डीएनए तो जगह इसको ज़्यादा चाहिए, और डिवाइड करके दो बनाना है तो थोड़ा बढ़ना तो पड़ेगा ना सेल को। तो सेल क्या करेगी, सेल मेम्ब्रेन जो इसकी होगी वो इलोंगेशन होगा, उसमें बढ़ेगी, सेपरेटिंग डीएनए मॉलिक्यूल। देखो बीच में जगह आ गई, ये, ये जो पहले वाला पुराना था डीएनए और ये रेप्लिकेशन के बाद में हुआ, ठीक। थर्ड स्टेप में क्या होगा, cross wall forms membrane invaginates. मतलब यहाँ पे क्रॉस वाल, ये क्या है, ये है क्रॉस वाल, ठीक, क्रॉस वाल का, वाल का फॉर्मेशन हो रहा है, क्रॉस वॉल फॉर्म हो रही है। इसके बाद में क्या हो रहा है, देखो क्रॉस वॉल फॉर्म्स कंप्लीटली, मतलब ये कंप्लीट देखो क्रॉस वॉल फॉर्म हो गई है, क्रॉस क्रॉस वाल का फॉर्मेशन कंप्लीटली हो गया है और फिर ये डॉटर सेल्स में डिवाइड हो जाते हैं इस तरह से। तो सिंपल सी चीज़ है, क्योंकि ज़्यादा चीज़ें डिवाइड नहीं करनी होती। इसमें देखो राइबोसोम जो होते हैं ना दोनों के, वो भी सत्तर इस प्रकार वाले वो भी साथ में होते हैं, इस तरीके से ट्रांसफर होते हैं दोनों में बराबर। तो ये आपको दिख रहा होगा इसी तरीके के, इसी तरीके से क्या होता है इसमें binary fission का प्रोसेस होता है, binary fission. अब सेकंड हम बात करते हैं कोनिडिया की। किसकी? कोनिडिया, कोनिडिया, ठीक, कोनिडिया निर्माण के द्वारा, फॉर्मेशन ऑफ कोनिडिया। तो ये बहुत बेसिक चीज है। वैसे तो जनरली आप पढ़ते होगे कि जो कोनिडिया होता है ना, कोनिडिया, कोनिडिया ये फंजाई में देखने को मिलता है। किसमें? फंजाई, मतलब कहने का मतलब कवक जो होते हैं ना, फंजाई में, फंजाई में आपको कोनिडिया देखने को मिलते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आप याद कर सकते हो, एल्ब्यूगो हो गया, ठीक, एल्ब्यूगो हो गया, एस्परजिलस हो गया, एस्परजिलस हो गया, ठीक। तो इन सब में आपको कोनिडिया देखने को मिलता है। लेकिन अब बैक्टीरिया भी होते हैं कुछ ऐसे जिसमें कोनिडिया बनता है। देखो पहला पॉइंट है, some bacteria such as स्ट्रियो Streptomyces considered as true gram positive bacteria, जिनको हम ट्रू ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया बोलते हैं, produce conidia in chain. Chain कहने का मतलब इस तरीके से कोनिडिया जो इसके होंगे वो पूरी चेन बनाए होंगे, ठीक है, इस तरीके से आपस में कई सारे जुड़े होते हैं। Each conidium germinates to give rise a new bacterial thallus. कहने का मतलब देखो ये सभी जो पूरे की अगर बात करेंगे तो कहेंगे कोनिडियम, कोनिडिया, कोनिडिया। जब हम एक सिंगल की बात करेंगे तो उसको बोलते हैं कोनिडियम, मतलब ये सिंगुलर वर्ड है कोनिडियम, और कोनिडिया प्लूरल वर्ड है। प्लूरल मतलब सबको एक साथ में बोला जा रहा है। ये इतनी चीजें तो आप लोगों को पता ही है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, ये पहले जर्मिनेट, ये इस तरह से ग्रो करेंगे, पूरी एक लॉन्ग चेन बनाएंगे, फिर एक कोनिडिया, एक सिंगल कोनिडियम जो होता है ये सेपरेट होके पूरा एक बैक्टीरियल थैलस बनाने में रिस्पॉन्सिबल होता है। तो ये कोनिडिया का कंसेप्ट बस इतना ही है, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं थोड़ा सा budding की। budding थर्ड नंबर है, ठीक है, ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का थर्ड मेथड है, budding. budding मतलब मुकुलन, मुकुलन। आप जो है तो budding को किसमें देखे होंगे, budding कॉमन किसमें होता है, budding, budding जो होता है मुकुलन, मुकुलन मुकुलन, मुकुलन ये ज्यादातर आपको ईस्ट में पढ़े होंगे आप लोग। किसमें? ईस्ट में। ईस्ट जो होता है ना, ईस्ट सैकेरोमाइसिस सेरेविसियाई, सेरेविसी, ठीक, सैकेरोमाइसिस सेरेविसी ईस्ट आप लोग पढ़े हो, इसमें होता है। जैसे कि इस तरीके से उसमें बड बनता है ना, इस तरीके से बड बनता है उसमें, फिर धीरे धीरे क्या होता है, ये अलग हो जाता है, बड अलग हो जाता है, ठीक है। ये स्टेप है, थोड़ा और ज़्यादा अच्छे से मैंने नहीं बनाया है, आपके चीज़ों को जानने भर का काम चल जाएगा यहाँ पे, ठीक। ये बड बनता जाता है, इसको बोलते हैं बड। क्या बोलते हैं? बड। मतलब ये जो पूरा वेजिटेटिव स्ट्रक्चर था इसका, उसमें एक इस तरह से आउटग्रोथ आ जाती है जिसको मुकुल बोलते हैं। मुकुल मतलब बड। अब यही धीरे धीरे आगे ग्रोथ करके ग्रोथ करके क्या करता है, धीरे धीरे बाहर निकल जाता है। तो ये भी एक न्यू ईस्ट का फॉर्मेशन करता है। ये पुराना वाला आपका ईस्ट है, तो रिप्रोडक्शन ही ना हुआ। तो ये जो होता है budding बैक्टीरिया में भी कॉमन होती है, ठीक। ये भी एक बैक्टीरिया में कॉमन रिप्रोडक्शन मेथड है, रिप्रोडक्शन मेथड में से एक है, ठीक, काफी इंपॉर्टेंट है। A group of environmental bacteria reproduces by budding, मतलब बहुत सारे बैक्टीरिया budding के थ्रू रिप्रोडक्शन करते हैं। In this process a small bud forms, मतलब छोटा सा मुकुल एक बनेगा, जैसे यहाँ पे मुंडी ऊपर चमक रही है, एट वन एंड, मतलब एक एंड पे बनेगा ऑफ द मदर सेल और ऑन फिलामेंट्स कॉल्ड प्रोथीका, ठीक है, उसको बोलते हैं protheca. As growth process proceeds the size of the mother cell remains about constant but the bud enlarges। मतलब कहने का मतलब देखो यहाँ पे जो मदर सेल होगी, मदर सेल कहने का मतलब ऐसा बैक्टीरिया जिसके ऊपर बड बना है, तो ये जो है ना, ये मदर सेल उतना ही रहेगा साइज में, लेकिन ये धीरे धीरे ये आपका धीरे धीरे बढ़ता जाएगा, इतना भी नहीं बड़ा होगा कि मदर सेल से बड़ा हो जाए। भाई एक बैक्टीरिया से बैक्टीरिया दूसरा बनना है तो बैक्टीरिया के बराबर ही ना बनेगा, यस, ठीक। तो ये मुकुल जो होता है बड, ये क्या है, बड, मुकुल ये इनलार्ज होता जाएगा और इसकी जो ग्रोथ है ये कांस्टेंट रहेगी। तो इस तरीके से कुछ इसमें फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बात करते हैं और, और ज़्यादा बात करते हैं budding में। देखो यहाँ पे ये दिख रहा होगा, विद एग्जाम्पल हम लेके आए हैं आपके लिए budding. बार बार मैं हिंदी भी चीज़ें में हिंदी की मुकुलन। हिंदी भी साथ साथ यूज कर रहा हूँ, बहुत सारे फ्रेंड हमारे रहते हैं हिंदी वाले। The bacterial cell develops small swelling और प्रोट्यूबरेंस एट वन एंड। यहाँ पे देखो budding बैक्टीरियम दिखाया गया है, देखो ये एंड पे बड बन रहे हैं, क्या बन रहे हैं, बड बन रहे हैं। बड कहने का मतलब मुकुल, क्या बोलते हैं इसको, मुकुल। DNA divides, one remains with the parent and other one with some cytoplasmic goes to the bud. Bud gradually increases in size, मतलब बड जो होगा वो धीरे धीरे साइज बढ़ाएगा। Eventually develops into a new cell, फिर क्या करेगा, अचानक से वो बढ़ाते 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 क्या बना लेगा, एक नई सेल का फॉर्मेशन कर लेगा। ये जो बड आपका बढ़ रहा है ना, धीरे धीरे एक पूरा बैक्टीरिया बन जाएगा, फिर अलग हो जाएगा। Get separated from the parent cell, जैसे ही वो एक मैच्योर बैक्टीरिया बनके तैयार होगा और घर को छोड़ के भाग जाएगा। एग्जाम्पल जैसे कि रोडोस्यूडोमोनास, रोडोस्यूडोमोनास एसिडोफिला, ये एक ही स्पीसीज का नाम है, Rhodopseudomonas acidophila. Planctomycetes, Firmicutes, प्रोथी-, prothecate protobacteria. Some bacteria such as Hyphomicrobium form the bud at the end of protheca. ठीक, तो यहाँ पे आपको जो एग्जाम्पल दिया हुआ है वो रोडोमाइक्रोबियम का दिया गया है, रोडोमाइक्रोबियम का। तो ये आप आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी चीजें। ठीक है, budding के लिए देखो एक और मैंने आपके लिए स्लाइड लगाई है, मस्त मस्त स्लाइडें लेके आया हूँ ताकि आपको चीजें बढ़िया तरीके से क्लियर हो जाए। Budding of bacteria, cells genetic information is duplicate. सबसे पहले जो जेनेटिक मटेरियल होगा डुप्लीकेट होगा। देखो इसमें भी होता है जेनेटिक मटेरियल भाई, सब में जितने भी रिप्रोडक्शन है भाई, एक से दो बैक्टीरिया बनने हैं तो जो जेनेटिक मटेरियल है पुराने वाले पेरेंट बैक्टीरिया में वो डबल करोगे तभी तो दोनों में बराबर भेजोगे, क्रिएटिंग एन आइडेंटिकल कॉपी और clone of the original cell. Clone word बहुत इंपॉर्टेंट है, हूबहू होते हैं समान, मतलब आइडेंटिकल होते हैं जेनेटिकली मॉर्फोलॉजिकली, क्योंकि इसमें कोई वेरिएशन नहीं आता है। भाई वेरिएशन तभी आता है जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, लैंगिक जनन होता है, जब फीमेल और मेल दोनों के कैरेक्टर मिलते हैं तब वो जो आगे डॉटर सेल्स बनेगी उसमें वेरिएशन आपको विभिन्नताएँ दिखने को मिलेंगी। एवोल्यूशन भी तभी होगा, विकास होगा, ठीक है, क्योंकि विभिन्नताएँ ही विकास का आधार है। जब तक अलग अलग कॉम्बिनेशन नहीं करोगे नए नए, तब तक विकास कहाँ होने वाला है। As the new cell pinch off और buds, From the surface a bud scar is produced. देखो यहाँ पे, यहाँ पे और अच्छा दिखाया गया है, ठीक। ये है इसका न्यूक्लियस, देखो ये दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है यहाँ पे, और थोड़ा थोड़ा बड के साथ साथ ये बाहर भी निकल रहा है। ये बड बना है, फिर यहाँ पे ग्रोथ हुई है, देखो एक से दो बड बन गए, इस तरह से budding होती है, ठीक है। एक बड यहाँ पे निकल गया भी आपको दिख रहा है। तो इस तरीके से budding के थ्रू न्यू बैक्टीरिया बन जाते हैं, ठीक है। यहाँ भी दिखाया गया, यहाँ भी आप समझ सकते हो। लो अब देखो भैया इंपॉर्टेंट आपका पार्ट आया है। यहाँ से कंफ्यूजन ज़्यादातर लोगों को रहता है, तो इसीलिए मैं कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश किया हूँ, कंपैरिजन वाला लाया हूँ। cyst वर्सेस स्पोर, वही endospore जिसकी हम बात करते थे, अभी endospore डिटेल में भी आपको बता देंगे। ये cyst है, ये है स्पोर। दिख नहीं रहा हो तो मैं बड़ा बड़ा लिख दूं, ये है cyst, ठीक, और यहाँ पे है आपका स्पोर, ठीक। स्पोर कहने का मतलब बीजाणु, ठीक, और cyst मतलब पुट, पुटी बोलते हैं इसको, पुटी बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें हम डिफरेंस देखते हैं क्या होता है। डेफिनेशन पहले, cyst is a dormant structure of bacteria and certain other microorganisms that aid in surviving under adverse condition. मतलब जो अमीबा होता है, अमीबा बैक्टीरिया तो है नहीं, अमीबा एक क्या है, प्रोटोजोआ है। तो इसमें लिखा हुआ है सीधे, cyst is a dormant structure of bacteria and certain other micro organism. Bacteria हो सकता है, इसके अलावा जो जैसे कि प्रोटोजोअन है बहुत सारे, तो जब इनकी अनफेवरेबल कंडीशन होती है, मतलब अनुकूल स्थितियां होती हैं, तब ये कि ये cyst का फॉर्मेशन करते हैं, पुट बनाते हैं, ताकि ये अपने जीवन को बचा सके और इनकी जनरेशन आगे जा सके। मान लो खाना पानी इनको मिल नहीं रहा है, बहुत विपरीत परिस्थितियां हैं, ये चाहते हैं कि हमारी पीढ़ी आगे तक चलती रहे, एक बैक्टीरिया या अमीबा वो भी तो सोचता है ना अपने बारे में, अपने परिवार के बारे में, भाई उसका भी परिवार होगा, उसके भी भाई बहन माँ बाप होंगे, सब होंगे, है ना। तो इसी तरीके से वो सोचता है कि पीढ़ी दर पीढ़ी हमारी चीजें चलती रहें, तो वो क्या करता है, अनुकूल परिस्थितियों में पुट बनाता है, cyst बनाता है, ठीक। इसी तरह से हम बात करें स्पोर की, spore is a reproductive cell of micro organism that helps to survive under unfavourable condition and develop into a new individual. जो बीजाणु होते हैं ये भी अनफेवरेबल कंडीशन में ही बनते हैं, लेकिन ये जो बीजाणु है एक स्पोर से सिर्फ एक ही न्यू सेल बैक्टीरिया की डेवलप होगी, और ये जो पुट होता है इससे कई सारे बैक्टीरिया भी डेवलप हो सकते हैं। अब रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की बात करें तो not a reproductive structure, ये कोई रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर नहीं है, ये बस बचाने के उपाय है, उस एडवर्स कंडीशन जो आ गई इसके सामने उससे बचाने के उपाय है। और ये जो स्पोर होते हैं, spore is a reproductive structure. Formation की बात करें तो इंसा इंसिस्टमेंट, और इसमें स्पोरुलेशन होता है, स्पोरुलेशन, ठीक, जिसके थ्रू स्पोर का फॉर्मेशन होता है अंडर फेवरेबल कंडीशन। मतलब जब ये पुट बन गया है उसके बाद में जब स्पोर भी बन गया, पुट भी बन गया, अब जब फिर से फेवरेबल कंडीशन आएगी तब क्या होगा, इसमें होगा एक्सिटेशन, एक्सिस्टेशन कहने का मतलब पुटी भवन इसको बोलते हैं। थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूं, यस, पुटी भवन होगा। क्या होगा? पुटी भवन, पुटी भवन, एक्सिस्टेशन। पुटी भवन से क्या होगा, वो जो पुट बना था ना, cyst पुट बना था, वो पुट टूटेगा और उस पुट से कई सारे बैक्टीरिया बन जाएंगे। और जो ये स्पोर होता है, स्पोर मतलब बीजाणु, ये जो बीजाणु है स्पोर, इसके जब अनुकूल अवस्था आएगी बीजाणु की, तब इसमें जर्मिनेशन होगा, मतलब अंकुरण होगा, अंकुरण होगा, ये अंकुरित होके फिर बैक्टीरिया बनाएगा, ठीक। देखो resistant against sterilization, less resistant compare to spore, ये more resistant compare to cyst, ये सब डिफरेंस है, ठीक है। तो स्टेरिलाइजेशन जब करोगे, स्टेरिलाइजेशन एक प्रोसेस होता है, टेक्निक होती है, ठीक है। तो स्टेरिलाइजेशन में ये जो होते हैं cyst, ये कम रेसिस्टेंट होते हैं, प्रतिरोधी होते हैं, लेकिन cyst ये जो स्पोर होता है ज़्यादा होता है। थिकनेस ऑफ आउटर कवर, मतलब भाई जब प्रतिकूल परावस्था है तो जो cyst होगा उसके ऊपर जो मोटी सी कवरिंग होगी ना, स्पोर के ऊपर भी कवरिंग बहुत हार्ड होती है, तो थिकनेस वही थिकनेस आउटर कवर कितने कंपेरेटिवली थिन होती है, लेकिन जो स्पोर होते हैं थिकर होती है, इसकी जो थिकनिंग होती है काफ़ी बड़ी होती है, ठीक है। और थोड़ा सा हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं cyst और endospore के बारे में। देखो यहाँ पे स्पोर्स एंड cyst लिखा हुआ। These are produced by some bacteria to survive unfavorable environmental conditions. Dormant forms are metabolically inactive and only germinate under suitable condition. मतलब ये बन तो जाएंगे अनफेवरेबल कंडीशन में, भाई ये बस सर्वाइव करने की एक उपाय है। जब अनफेवरेबल कंडीशन होगी, प्रतिकूल प्रावस्था होगी, तब उस अवस्था के दौरान सर्वाइव करने की एक मेथड है। और ये जब फिर से आ जाएगा, इनका अनुकूल समय आएगा, तब ये क्या होंगे, फिर से जर्मिनेट कर जाएंगे। Only germinate under suitable condition. Endospore क्या होता है? A dormant tough non reproductive structure produced by a small number of bacteria. The primary function of most endospores is to ensure that Survival of a bacterium through periods of environmental stress, समझ रहे हो, एक एक लाइन को समझते जाना। They are therefore resistant to ultraviolet and gamma radiation, मतलब ये जो endospores होता है गामा रेडिएशन और अल्ट्रावायलेट जो यूवी रेसेस होती हैं उनके प्रति प्रतिरोधी होता है। डेसिकेशन, लाइसोजाइम एंजाइम जो होता है ना वो भी इसको लाइसिस नहीं कर पाता है, जबकि एक जनरली बैक्टीरिया, देखो बैक्टीरिया होगा तो बैक्टीरिया पे लाइसोजाइम पड़ते हैं उसकी सेल वॉल फट जाएगी, बैक्टीरिया फट जाएगा, उसकी लाइसिस हो जाएगी, टूट जाएगा बैक्टीरिया। लेकिन बैक्टीरिया का जो endospore है इस पर लाइसोजाइम एंजाइम का कोई काम, किसी भी प्रकार का इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये टेम्परेचर के से रेसिस्टेंट दिखाते हैं, स्टारवेशन से दिखाते हैं एंड केमिकल डिसइंफेक्टेंट्स, समझ रहे हो। तो केमिकल डिसइंफेक्टेंट्स हो, डिसइंफेक्टेंट्स या टेम्परेचर हो हाई, लाइसोजाइम एंजाइम हो, इसके अलावा गामा रेसेस, अल्ट्रावायलेट रेसेस, ये सारी चीज़ों से क्या करता है, हेल्प करता है इसकी। तो विपरीत परिस्थितियों में endospore फॉर्मेशन होता है। Endospores are commonly found in soil and water, generally आपको सॉइल और वाटर में मिलते हैं, where they may survive for long periods of time. जैसे क्लोस्ट्रीडियम एग्जाम्पल में आपको क्लोस्ट्रीडियम हो गया, टिटेनस का आता है ना, टिटेनस वाला क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी जिसको बोलते हैं, जिससे टिटेनस होता है लोगों को। गैस गैंग्रीन जिसको बोलते हैं, जब बैसिलस हो गया, बैसिलस एंथ्रैक्स, जिससे एंथ्रैक्सिस डिजीज होता है। cyst क्या होता है, also dormant but unlike endospores are not resistant to heating at high temperature. तो ये थोड़ा सा हम आपको बता दिए। उसके अलावा यहाँ भी आपको cyst के बारे में थोड़ा सा चीज़ें cyst और स्पोर के बारे में मिल जाएंगी। तो I hope आपको cyst और स्पोर के बारे में पता चल गया होगा अच्छे से। तो आज जितना हमने पढ़ा है, ठीक, क्या क्या पढ़ा है, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया स्टार्ट किए थे स्टार्टिंग में, ठीक, रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया, फिर उसमें हम एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो मेथड है binary fission, conidia formation, budding क्या होता है, cyst क्या होता है, endospore, पांचों मेथड हमने पढ़ लिया है रिप्रोडक्शन की। तो I hope आपको एक एक पॉइंट क्लियर होगा। अगर कोनो इससे रिलेटेड प्रॉब्लम रह गई है, डाउट है, तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन करिए, वहाँ भी पूछ सकते हो अपने डाउट, और ये नोट्स आपको वहीं मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल या व्हाट्सएप ग्रुप पे, ठीक। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो जरूर कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद आपके सब्सक्राइब करने के लिए। वीडियो अच्छा लगे लाइक भी कर देना। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के साथ, जिसमें ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसडक्शन और ट्रांसकंजुगेशन, ये तीन महत्वपूर्ण प्रोसेस हैं बैक्टीरिया के लिए। क्वेश्चन मैंने बोला था ना पांच बार वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, पांच में और पांच बार लगा लो, इतना महत्वपूर्ण है ये, ठीक। तो अब अगली क्लास में मुलाकात होगी, तब तक के लिए okay bye, all the very best, thanks for watching.